Hello friends, welcome to Anoop study zone. तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि हिंदी में जो हम लोग का भाग एक था, यानी जिसमें हम लोग को क्या पढ़ना था, वर्णमाला, संधि, समास, उपसर्ग और pratyay, वो कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग जो पढ़ रहे हैं हिंदी का भाग दो पढ़ रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने क्या देखा, पद के भेद। और पद के भेद में ही हम लोगों ने दो पार्ट देखा, कौन कौन सा, विकारी शब्द और अविकारी शब्द, है ना। विकारी शब्द में ही हम लोग को क्या क्या पढ़ना था, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और विशेषण। और अविकारी में हम लोगों को उसमें भी चार पार्ट पढ़ना था, है ना। तो यहाँ हम लोगों ने क्या क्या कंप्लीट कर चुका है, संज्ञा, सर्वनाम जो टॉपिक था ये कंप्लीट हो चुका है। आज की जो क्लास होने वाली है वो किसकी होगी, क्रिया की होगी। साथ ही साथ जो हम लोग को संज्ञा के अंतर्गत लिंग, वचन, कारक पढ़ना था वो भी हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। तो आज की जो हम लोगों की क्लास होने वाली है वो किसकी होगी, क्रिया की होगी। तो बिना देर करते हुए हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या जानेंगे कि क्रिया की जो परिभाषा है वो क्या कह रही है, यानी क्रिया क्या होता है, ठीक है। तो जिस भी शब्द से किसी काम का होना या फिर करना पाया जाता है वो क्या कहलाती है, क्रिया, है ना। कहने का मतलब क्या है कि किसी भी अगर वाक्य से हमें ये ज्ञात हो कि इस वाक्य में कोई ना कोई एक्शन हो रहा है, कोई ना कोई काम हो रहा है, तो वही क्या होगा, क्रिया होगा, ठीक है। जैसे अगर हम एग्जाम्पल में देखें, जैसे अगर देखा जाए दौड़ना, है ना, लिखना, जाना आदि। यानी कहने का मतलब क्या है, दौड़ना यानी हम दौड़ रहे हैं, कोई ना कोई एक्शन तो यहाँ पे हो रहा है, कोई ना कोई काम तो हो रहा है, तो ये क्या कहलाएगी, क्रिया कहलाएगी। इसी प्रकार से लिखना, जाना, करना, ठीक है। अब इसी क्रिया में हम लोगों को एक शब्द क्या पढ़ना है, धातु। तो अब क्या देखेंगे, धातु क्या होता है, सबसे पहले यहाँ पे हम जानेंगे धातु का मतलब क्या होता है, यानी जो क्रिया है जिस रूप में जन्म लेती है वही क्या कहलाती है, धातु कहलाता है। यानी कि कहने का मतलब प्रश्न इस प्रकार से दिया जाता है कि क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं, तो धातु कहते हैं। अब जैसे अभी तक हमने क्या देखा, जो क्रिया थी, यानी जैसे ले लेते हैं दौड़ना। अब ये जो दौड़ दौड़ना जो शब्द है इसमें क्या लगा है, ना pratyay लगा है। इसी ना pratyay को जैसे हम हटा देते हैं, जो बचता है वही क्या कहलाता है, धातु। यानी इसमें धातु क्या हो जाएगा हमारा, दौड़।
ठीक है, कहने का मतलब क्या है, जो हमारी क्रिया है उसमें जो ना pratyay लगा है उसी को अगर हम हटा देते हैं तो जो बचता है वही क्या होता है, धातु कहलाता है। ठीक है, जैसे लिखना में अगर हम इस ना को हटा दें तो क्या हो जाएगा, लिख हमारा क्या हो जाएगा, धातु हो जाएगा। ठीक है, अब ये तो था क्रिया, क्रिया की परिभाषा और धातु क्या होता है। अब हम लोग क्या देखेंगे, क्रिया के प्रकार। ठीक है, तो अब हम लोग क्या देखेंगे, क्रिया के प्रकार, है ना, क्रिया के प्रकार या फिर भेद। ठीक है, तो यहाँ पे क्रिया के कई प्रकार हैं और जो जो इम्पोर्टेंट है हम लोग उसको पढ़ेंगे। तो सबसे पहले क्रिया को दो भाग में बांटा गया है, कौन कौन सा, जैसे धातु, इसे और क्या कहेंगे, मौलिक क्रिया या फिर मूल क्रिया, है ना। दूसरा यहाँ पे जो हम लोग को पढ़ना है वो क्या पढ़ना है, यौगिक क्रिया। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, मौलिक क्रिया या मूल क्रिया का मतलब क्या होता है, यानी क्रिया जिस रूप में जन्म लेती है वही क्या कहलाएगा, मौलिक क्रिया या मूल क्रिया। लेकिन हम लोग को पढ़ना क्या है, हमें इसी यौगिक क्रिया के अंतर्गत पढ़ना है। इसी यौगिक क्रिया के अंतर्गत तीन भाग में इसको बांट दिया गया है। पहला कर्म के आधार पर, दूसरा क्या पढ़ेंगे हम लोग, अर्थ के आधार पर, तीसरा हम लोग कुछ अन्य क्रियाएं पढ़ेंगे, है ना। ठीक, अब इसी कर्म के आधार पर देखते हैं तो कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं, दो भेद होते हैं। तो यहाँ से एक प्रश्न किया जाता है एग्जाम में कि कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं, दो भेद होते हैं। पहला कौन सा होता है, सकर्मक क्रिया, और दूसरा जो होता है वो क्या होता है, अकर्मक क्रिया, है ना। और फिर से इसी सकर्मक क्रिया को दो भाग में बांट दिया गया है, इसको भी हमें पढ़ना है। कौन कौन सा, एक कर्मक क्रिया और दूसरा क्या पढ़ना है, द्विकर्मक क्रिया।
ठीक है, तो ये था हमारा कर्म के आधार पर। कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होंगे? दो भेद होंगे। कौन कौन से? सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। फिर हम यहाँ देखते हैं सकर्मक क्रिया को भी दो भाग में बांट दिया गया है, एक कर्मक क्रिया और द्विकर्मक क्रिया। ठीक है, अब दूसरा यहाँ पे देखते हैं हम लोग को क्या पढ़ना है, अर्थ के आधार पर। तो अर्थ के आधार पर भी क्रिया को दो भाग में बांट दिया गया है। कौन कौन सी क्रिया? एक हो जाएगा क्रियार्थक संज्ञा, है ना, पहला हो जाएगा यहाँ पे क्रियार्थक संज्ञा, और दूसरा जो हम लोगों को पढ़ना है वो क्या पढ़ना है, प्रेरणार्थक क्रिया, है ना। और कुछ अन्य जो क्रियाएं हैं उसमें हम लोग को क्या क्या पढ़ना है, जैसे हम लोग पहला क्या पढ़ेंगे, पूर्वकालिक क्रिया। दूसरा इसमें हम लोग पढ़ेंगे संयुक्त क्रिया क्या होता है, है ना। तीसरा हम लोग पढ़ेंगे सहायक क्रिया क्या होता है, और लास्ट पढ़ेंगे कालवाचक क्रिया क्या होता है। ठीक, तो ये था हमारा क्या, क्रिया के प्रकार। अब इसी क्रिया के प्रकार में हम लोगों को सबसे पहले क्या पढ़ना है, कर्म के आधार पर। तो कर्म के आधार पर इसे दो भाग में बांटा गया था, तो हम लोग सबसे पहले यहाँ पे क्या पढ़ेंगे, सकर्मक क्रिया क्या होता है, है ना। तो अब हम लोग यहाँ पे क्या देखेंगे, सकर्मक क्रिया, है ना। सकर्मक क्रिया क्या होता है, जिस क्रिया का प्रभाव कर्म पर पड़ेगा वो क्या कहलाएगी, सकर्मक क्रिया। अब हम लोग को अगर रटना है तो हम लोगों ने क्या किया, परिभाषा रट लिया कि जिस क्रिया का प्रभाव अगर कर्म पर पड़ेगा तो क्या हो जाएगा, सकर्मक, और जिस क्रिया का प्रभाव कर्म पे न पड़कर कर्ता पर पड़ेगा वो क्या हो जाएगा, अकर्मक, है ना, रट लिया। लेकिन हम लोगों को समझ में ही नहीं आया कि सकर्मक यानी ये कर्म का प्रभाव या फिर कर्ता पर प्रभाव किस प्रकार से पड़ रहा है, है ना। तो यही डिफरेंस को समझने के लिए हम लोग सबसे पहले देखते हैं कि सकर्मक और अकर्मक में अंतर क्या है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले यहाँ हम क्या लेते हैं, इसी शब्द से ही हम लोग को समझना है कि सकर्मक क्रिया क्या होती है और अकर्मक क्रिया हम लोग आसानी से पहचान लेंगे और कोई भी दिक्कत अब से नहीं होगा। जैसे ये है क्या, सकर्मक, है ना, और यहाँ पे हम क्या लिखते हैं, अकर्मक। अब देखिए इसमें कौन सा शब्द कॉमन है, कर्मक, कर्मक, यानी कर्म क्या है, कॉमन है। अंतर क्या है, स का है और अ का है, है ना। इस स का मतलब क्या होता है, साथ में, और इस अ का मतलब क्या होता है? नहीं, ठीक है। और कर्म का मतलब यहाँ हम किससे समझेंगे? कर्म से समझेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि सकर्मक क्रिया क्या होगी? जिसके साथ भी, जिस वाक्य में यानी जिसमें क्या आ जाए, कर्म आ जाए, वही क्या हो जाएगा? सकर्मक क्रिया। और नहीं यानी कर्म नहीं, तो जिसमें कर्म नहीं आएगा तो वो क्या होगा? अकर्मक क्रिया। कहने का मतलब इसमें क्या आएगा? कर्म के साथ जो आएगा वो सकर्मक क्रिया कहलाएगी, है ना। और इसमें क्या होगा? कर्म नहीं होगा। अब ये बताइए, परिभाषा तो यही कह रही है ना कि जिस क्रिया का प्रभाव किस पे पड़े, कर्म पर पड़े। तो यहाँ हम क्या देख रहे हैं, यहाँ प्रभाव किस पे पड़ेगा? कर्म है तो कर्म पर प्रभाव पड़ेगा। और अकर्मक क्रिया की परिभाषा क्या कहती है कि जिस क्रिया का प्रभाव कर्म पर न पड़ के किस पे पड़े, कर्ता पर पड़े। इसमें प्रभाव किस पे पड़ता है? कर्ता पर। तो ये बताइए, जब इस वाक्य में कर्म रहेगा ही नहीं तो कर्म पर प्रभाव कहाँ से पड़ेगा, है ना। प्रभाव किस पे पड़ेगा? कर्ता पर पड़ेगा। तो ये क्या कहलाएगी? हमारी अकर्मक क्रिया कहलाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम समझ सकते हैं सकर्मक और अकर्मक में डिफरेंस क्या है, ठीक है। अब जैसे हम क्या देखते हैं, यहाँ पे सकर्मक क्रिया का उदाहरण देखते हैं, ठीक है। जैसे अगर देखा, बोला जाए कि राम आम खाता है, आम खाता है, ठीक है। अब यहाँ आपसे पूछा जाए कि कौन सी क्रिया है, यानी इस वाक्य में कौन सी क्रिया है, राम आम खाता है, इसमें कौन सी क्रिया है, सकर्मक है या अकर्मक है। तो हमको पता कैसे चलेगा कि यहाँ कर्म पर प्रभाव पड़ रहा है या कर्ता पर प्रभाव पड़ रहा है? तो हम लोग क्या करेंगे, चेक कर लेते हैं इसमें कर्म है या नहीं। अगर कर्म हुआ तो पक्का है इसमें क्या हो जाएगा, सकर्मक क्रिया होगा। तो अब ये बताइए कि हम लोग कर्म पह-, पहचानेंगे कैसे? तो जब हम लोग कारक के क्लास हमने जो की थी उसमें मैंने आपको बताया था कि कर्म कारक या फिर कर्ता कारक को पहचानेंगे कैसे, है ना। तो यहाँ पे हम देखते हैं कर्म कारक को पहचानने के लिए हम लोग क्या करते हैं, कर्म कारक को पहचानने के लिए हम लोग क्रिया के साथ, क्रिया के साथ क्या या फिर किसको लगा के प्रश्न करेंगे।
किसको लगाकर प्रश्न करेंगे। ठीक है, अब यदि हमको पहचानना है इस वाक्य में कर्म है या नहीं, तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो हमारी क्रिया है, खाता है, यहाँ पे क्या है, क्रिया है, इसी के साथ हम लोग क्या लगाकर प्रश्न करेंगे। अगर हमें उत्तर मिलता है तो वही क्या होगा, हमारा कर्म होगा। ठीक है, जैसे यहाँ पे देखते हैं राम आ, आ, राम आम खाता है, क्या खाता है, तो उत्तर में क्या मिल रहा है, आम खाता है, यानी यही जो आम है यहाँ पर क्या है, कर्म है, और इसी कर्म पर क्या पड़ रहा है, प्रभाव पड़ रहा है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सकर्मक क्रिया होगा। ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, सकर्मक क्रिया होगा। अब इस प्रकार से वाक्य भी देकर आपसे प्रश्न पूछ सकता है, ऐसे भी प्रश्न पूछा जा सकता है, जैसे आपको दे दिया जाए लिखना या फिर पढ़ना या फिर खेलना। ठीक है, और इसमें पूछा जाए, जैसे आपको दे दिया गया लिखना जो शब्द है उसमें कौन सी क्रिया है, यानी सकर्मक होगी या फिर अकर्मक होगी। तो अब आप सोचेंगे कि इसमें हम कर्म को पहचाने कैसे, है ना। तो कुछ नहीं करना है हमें, यही यही जो क्रिया है इसी में क्या लगा के प्रश्न करना है। जैसे अगर बोला जाए क्या लिखते हैं, तो हम आंसर में कुछ भी बोल सकते हैं ना, जैसे उपन्यास लिख सकते हैं, है ना, निबंध लिख सकते हैं, बहुत कुछ लिख सकते हैं, है कि नहीं। लिखना यानी क्या लिख रहे हैं, उपन्यास लिख रहे हैं, निबंध लिख रहे हैं। उत्तर में हम लोग को मिल रहा है ना कि उपन्यास या फिर निबंध कुछ लिख रहे हैं, यानी ये लिखना यहाँ पे क्या हो जाएगा, सकर्मक क्रिया होगा। और इस प्रकार, इस तरीके से आपसे प्रश्न एग्जाम में किया ही जाता है, दे देगा आपको कोई भी शब्द दे देगा, पढ़ना में कौन सी क्रिया है, ठीक है। तो क्या पढ़ते हैं, निबंध पढ़ते हैं, उपन्यास पढ़ते हैं, उत्तर मिल रहा है, है कि नहीं। तो इसमें भी क्या हो जाएगा, सकर्मक क्रिया हो जाएगा। इसी प्रकार से खेलना, क्या खेलते हैं, फुटबॉल खेलते हैं, क्रिकेट खेलते हैं, है ना, शतरंज खेलते हैं। तो इस प्रकार से इसमें भी हमें क्या हो रहा है, उत्तर मिल रहा है। यानी ये तीनों यहाँ से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये जो दिया यहाँ पे लिखा गया है इसमें क्या है, सकर्मक क्रिया है, यानी वाक्य देकर भी आपसे प्रश्न किया जा सकता है और ऐसे कोई शब्द देकर भी आपसे प्रश्न किया जा सकता है। ठीक है, तो उम्मीद है आपको यहाँ से सकर्मक क्रिया अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब हम लोग अकर्मक क्रिया के एग्जाम्पल देख लेते हैं। ठीक है, जैसे यहाँ देखते हैं दूसरा क्या है, अकर्मक क्रिया।
अब परिभाषा तो यही है, क्या है कि जिस क्रिया का प्रभाव किस पे, कर्म पर न पड़कर किस पर पड़े, कर्ता पर पड़े, है ना। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कर्ता पर प्रभाव पड़ेगा, ठीक, कर्ता पर प्रभाव पड़ेगा। अब मैंने आपको पहचानने का तरीका भी बता दिया कि यानी जिसमें कर्म नहीं होगा उस वही क्या हो जाएगा, उसमें क्या होगी, अकर्मक क्रिया होगी। यानी जब कर्म नहीं है तो प्रभाव पड़ेगा किस पर, इसी पर, यानी कर्ता पर ही पड़ेगा। एग्जाम्पल जैसे हम लोग समझते हैं, यहाँ पे पहला उदाहरण है हम लोग का, ठीक। पहला एग्जाम्पल हम लोग क्या देखते हैं कि चिड़िया आकाश में उड़ रही है, ठीक है। अब यहाँ हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, कर्म पहचानते हैं है या नहीं। तो उड़ उड़ती है, उड़ रही है, क्या उड़ रही है, तो हम लोग क्या बोलेंगे, चिड़िया उड़ रही है, है ना। क्या करने से वहां पे हम लोग को उत्तर नहीं मिलेगा, क्या बल्कि किससे मिल रहा है, कौन उड़ रहा है, चिड़िया उड़ रही है। और कौन लगा के हम प्रश्न कब करते हैं, जब हम लोग को कर्ता कारक पहचानना होता है, है ना। तो यानी कि जब हम क्या लगा के यहाँ पे प्रश्न कर रहे हैं, हमें कोई भी उत्तर नहीं मिल रहा है, यानी यहाँ पे कर्म है ही नहीं। तो यानी यहाँ प्रभाव किस पे पड़ रहा है, इस चिड़िया पे, यानी इस कर्ता पर पड़ रहा है। तो इसलिए इस वाक्य में क्या हो जाएगी, अकर्मक क्रिया होगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, अकर्मक क्रिया होगा, ठीक है। अब जैसे एक एग्जाम्पल और देखते हैं यहाँ पे, ठीक है। जैसे हम देख रहे हैं बच्चा रात में रोकर सो गया, ठीक है, बच्चा रात में रोकर सो गया। तो यहाँ हम क्या करते हैं, कर्म है कि नहीं सबसे पहले पहचानेंगे। तो क्या आ, क्या रोकर सो गया, कोई उत्तर मिल रहा है? कोई लोग आ, कुछ लोग बोलेंगे बच्चा रोकर सो गया। तो यहाँ पे हमें भाई क्या से उत्तर थोड़ी ना मिल रहा है, उत्तर मिल किससे रहा है, कौन से जब प्रश्न करेंगे तब उत्तर मिल रहा है। कौन रोकर सो गया, बच्चा रोकर सो गया, है ना। यानी कर्म यहाँ पे नहीं मिल रहा है, बल्कि यहाँ क्या है, यहाँ जब कर्म नहीं मिल रहा है तो प्रभाव किस पे पड़ेगा, कर्ता पर पड़ेगा, सिंपल सी बात है, है ना। तो यानी यहाँ बच्चा पर प्रभाव पड़ रहा है, तो इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, अकर्मक क्रिया होगी।
ठीक है, अब यहाँ से आप लोग ये बताइए, ये जो रात में यहाँ पे लिखा गया है इसमें कौन सा कारक होगा। ठीक है, जिन लोगों ने हमारी कारक की क्लास की है तो उम्मीद है वो लोग तो बता ही लेंगे, है ना। तो आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि यहाँ पे जो रात में लिखा गया है उसमें कौन सा कारक होगा। ठीक है, अब यहाँ से कुछ हम और देख लेते हैं अकर्मक क्रिया में। जैसे यहाँ अगर आपको दे दिया जाए सोना, हंसना और रोना। ठीक है, अब ऐसे कोई शब्द दे दिया गया कि सोना में कौन सी क्रिया है, तो यहाँ पे हम इसमें भी क्या लगा के प्रश्न करते हैं, क्या हम लोग को उत्तर मिलेगा, क्या सोता है। अब तो बोलेंगे नहीं ना तोता बिल्ली कौन, वो जब तोता बिल्ली अगर बोल भी रहे तो वहाँ पे क्या आ रहा है, कौन सोता है, यानी कर्ता, हमें आंसर कर्ता का मिलेगा। यहाँ पे कर्म हम लोग को नहीं मिल रहा है, यानी इस शब्द में क्या हो जाएगा तब, अकर्मक क्रिया होगी। इसी प्रकार से हंसना में भी क्या होगा, अकर्मक क्रिया होगा। रोना में भी क्या होगा, अकर्मक क्रिया होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हम सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया को अच्छे से पहचान सकते हैं। ठीक है, अब हम यहाँ पे क्या देखते हैं, यहाँ कर्म के आधार पर क्या देखेंगे हम लोग, दो प्रकार देखेंगे। कर्म के आधार पे जो हम लोगों ने दो प्रकार देखा, यानी सकर्मक और अकर्मक क्रिया, तो उसी सकर्मक क्रिया में हम लोग को दो पार्ट पढ़ना था, है कि नहीं। सकर्मक जो क्रिया थी उसी में हम लोगों को दो पार्ट पढ़ना था। कौन कौन सा, पहला पढ़ना था एक कर्मक क्रिया, है ना, और दूसरा जो पढ़ना था वो क्या पढ़ना था, द्विकर्मक क्रिया। ठीक है, तो एक कर्मक क्रिया या फिर द्विकर्मक क्रिया होती क्या है। एक कर्मक क्रिया कहने का मतलब है कर्मक कर्मक दोनों में क्या है, कॉमन है, है कि नहीं। यहाँ क्या आ रहा है, एक, यानी कहने का मतलब जिसमें एक कर्म हो वो क्या होगा, एक कर्मक, जिसमें एक कर्म हो। और यहाँ क्या आया है, द्वि, द्वि का मतलब क्या होता है, दो, है ना, यानी जिसमें दो कर्म होगा वो क्या हो जाएगा, द्विकर्मक होगा, जिसमें दो कर्म हो। जैसे उदाहरण समझते हैं हम यहाँ से कि क्या, शिक्षक ने पाठ पढ़ाया, शिक्षक ने पाठ पढ़ाया, और यहाँ पे हम देखते हैं एग्जाम्पल क्या, शिक्षक ने बच्चों को पाठ पढ़ाया। ठीक है, शिक्षक ने पाठ पढ़ाया, एक कर्म आएगा और कर्म की पहचान के लिए क्या करना है, क्रिया के साथ क्या लगा के प्रश्न करना है, है ना। तो क्या पढ़ाया, उत्तर में क्या मिल रहा है, पाठ पढ़ाया। ठीक है, तो यानी यहाँ पे हमें क्या मिल रहा है, एक ही कर्म है और कोई कर्म यहाँ पे मिलेगा, केवल यही उत्तर मिल रहा है। शिक्षक ने पढ़ा, पाठ पढ़ाया, क्या पढ़ाया, पाठ पढ़ाया, यानी यही हमें क्या मिल रहा है, एक कर्म यहाँ से मिल रहा है। तो यानी यहाँ जो क्रिया हो जाएगी उसमें क्या हो जाएगा, एक कर्मक क्रिया होगी। ठीक है, फिर यहाँ दूसरा जो देखते हैं द्विकर्मक क्रिया। द्विकर्मक क्रिया क्या होगी, शिक्षक ने बच्चों को पाठ पढ़ाया, क्या पढ़ाया, तो उत्तर क्या मिल रहा है, पाठ पढ़ाया, यानी पहला कर्म यहाँ से मिला हम लोग को। ठीक है, फिर उसके बाद हम किसको पढ़ाया, है ना। हम लोग क्या करते हैं, कर्म कारक को पहचानने के लिए पहले क्या से प्रश्न करते हैं, अगर क्या से उत्तर नहीं मिलता तो फिर किस, किसको से प्रश्न करते हैं, तो किसको से भी अगर प्रश्न करने पे उत्तर मिलता है तो वहाँ वो भी क्या होता है, कर्म कारक होता है। तो यहाँ क्या देख रहे हैं, क्या पढ़ाया, पाठ पढ़ाया, एक कर्म मिला कि नहीं, है ना। फिर किसको पढ़ाया, बच्चों को पढ़ाया, तो यहाँ से भी उत्तर मिल रहा है, यानी ये हमारा दूसरा कर्म है। तो दो कर्म मिलने के कारण यहाँ पे क्या हो जाएगा, द्विकर्मक क्रिया होगा। ठीक है, यानी यहाँ इसमें क्या हो जाएगी, द्विकर्मक क्रिया। ठीक है, तो ये हो गया हमारा कर्म के आधार पर। ठीक, अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, दूसरा क्या पढ़ना था हम लोग को, अर्थ के आधार पर। और अर्थ के आधार पर पहला क्या पढ़ना था, क्रियार्थक संज्ञा, और दूसरा क्या पढ़ना था, प्रेरणार्थक क्रिया, है ना। तो पहला यहाँ पे हम पढ़ते हैं, देखते हैं पहला क्या है। यहाँ पे हम लोग डालते हैं ख नंबर और अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर पहला हम लोग को क्या पढ़ना है, क्रियार्थक। क्रियार्थक संज्ञा क्या होता है, यानी जिस क्रिया का प्रयोग, जिस क्रिया का प्रयोग क्रिया को छोड़कर अन्य स्थान पर हो, ठीक है, अब यहाँ पे हम क्या देखते हैं, अर्थ के आधार पर। ठीक है, अर्थ के आधार पे पहला हम लोग को क्या पढ़ना है, क्रियार्थक संज्ञा। क्रियार्थक संज्ञा होती क्या है, है ना। यहाँ पे क्या लिखा गया है कि जब भी कोई क्रिया संज्ञा के स्थान पर आकर किसका काम करेगी, संज्ञा का ही काम करेगी, तो क्या कहलाएगा वो, क्रियार्थक संज्ञा। क्रियार्थक संज्ञा, हम लोग क्रिया तो पढ़ रहे हैं, लेकिन इसका नाम क्रियार्थक संज्ञा क्यों है, क्योंकि ये जो है, ये जो क्रिया है, यहाँ पर क्या है, क्रिया, जो यहाँ पे जो संज्ञा, मतलब हम लोग क्या बोल रहे हैं, संज्ञा के स्थान पर इसका प्रयोग किया जाएगा, तो वो क्रिया का अर्थ लिए हुए होता है, इसलिए इसको क्या बोला जाता है, क्रियार्थक संज्ञा कहा जाता है। जैसे हम इसे उदाहरण के तौर पे समझते हैं सबसे पहले, ठीक। तो जैसे अगर आपको दे दिया जाए कि चलना सेहत के लिए, सेहत के लिए बहुत अच्छा है, है ना। और दूसरा एक एग्जाम्पल और यहाँ से हम लोग लेते हैं, जैसे देश के लिए मरना, देश के लिए मरना गर्व की बात है। ठीक है, तो यहाँ पे हम हाँ, एग्जाम्पल उदाहरण हम लोगों ने क्या लिया कि चलना सेहत के लिए बहुत अच्छा है और देश के लिए मरना गर्व की बात है। ठीक है, तो सबसे पहले अगर इस परिभाषा से अगर नहीं समझ में आया होगा तो सबसे आसान पहचानने का तरीका क्या है, क्रियार्थक संज्ञा को हम लोग कैसे पहचानेंगे। ठीक है, अगर जैसे अगर क्या कहा जाए, क्रिया के स्थान को छोड़कर, ठीक है, यानी जहाँ पर क्रिया का प्रयोग किया जाता है उस स्थान को अगर छोड़कर किसी भी अन्य स्थान पर अगर क्रिया का प्रयोग किसके साथ, ना pratyay के साथ किया गया होगा तो पक्का है वो क्या होगा, क्रियार्थक संज्ञा होगा वहां पे। ठीक है, जैसे हम यहाँ पे देखते हैं चलना सेहत के लिए बहुत अच्छा है, तो ये जो चलना हम यहाँ पे देख रहे हैं ये क्रिया के स्थान पे न आकर बल्कि कहाँ आया है, संज्ञा के स्थान पर आ गया है और संज्ञा का ही काम कर रहा है। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे क्या होगा, क्रियार्थक संज्ञा होगा। नहीं तो हमने पहचानने का दूसरा तरीका क्या बताया कि अगर क्रिया अपने स्थान पर न होकर अन्य किसी भी स्थान पर आ जाए लेकिन ना pratyay के साथ, तो वहां पर क्या हो जाएगा, क्रियार्थक संज्ञा होगा, है कि नहीं। तो हम क्या देख रहे हैं, यहाँ अपने स्थान पे क्रिया है नहीं, यहाँ ना pratyay के साथ दूसरी जगह क्रिया आकर प्रयोग किया जा रहा है इसका, तो इसलिए इसमें क्या होगा, क्रियार्थक संज्ञा होगा। ठीक है, क्रियार्थक संज्ञा। अब यहाँ क्या देखते हैं, यहाँ पे हमारा जो क्रिया है वो क्या है, देश के लिए मरना गर्व की बात है, है ना। तो यहाँ पे जो क्रिया है वो क्या है, मरना, ठीक है। और इस मरना अब यानी कि क्रिया के स्थान पे न आकर ये अन्य स्थान पे आया है, प्लस ना pratyay के साथ आया है, तो इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्रियार्थक संज्ञा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक नोट करके लिख सकते हैं, इसको पहचानने के लिए क्या लिख सकते हैं कि यदि क्रिया अपने स्थान को छोड़कर, अपने स्थान को छोड़कर अन्य स्थान पर ना pratyay के साथ आए, के साथ आए तो वहां पे क्या होगा, क्रियार्थक संज्ञा होगा, ठीक है। अब दूसरा जो यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे वो क्या पढ़ेंगे, प्रेरणार्थक क्रिया। क्या पढ़ेंगे हम लोग यहाँ पे, प्रेरणार्थक क्रिया। प्रेरणार्थक क्रिया क्या होता है कि जब जो वक्ता होता है वो स्वयं काम न करके दूसरे से करवाएगा तो वहां पर क्या होगा, प्रेरणार्थक क्रिया होगी। यानी जो यहाँ पे कर्ता होगा, कर्ता स्वयं काम न करके, स्वयं काम न करके किसी अन्य से करवाता है, ठीक है। जैसा यहाँ हम शब्द से ही देख रहे हैं प्रेरणार्थक, यानी किसी को प्रेरणा देना, यानी खुद उस काम को न करके बल्कि दूसरे से करवाना। तो जब वो खुद काम नहीं करेगा, किसी दूसरे से करवाएगा, तो वहाँ पे क्या होगा, प्रेरणार्थक क्रिया होगा। इसमें हम लोग को दो टाइप से पढ़ना है। एक हम लोग क्या पढ़ेंगे, प्रथम प्रेरणार्थक पढ़ेंगे, और दूसरा हम लोग क्या पढ़ेंगे, द्वितीय प्रेरणार्थक पढ़ेंगे।
ठीक है, देखिए अब हम इसे उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। जैसे अगर आपको उदाहरण दे दिया जाए, कृष्ण मधुर बांसुरी बजाना, ठीक है, और यहाँ पे जो एग्जाम्पल दे दिया जाए कि राधा कृष्ण से कृष्ण से मधुर बांसुरी मधुर बांसुरी बजवाना। हम्म अब यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि कृष्ण मधुर बांसुरी बजाना, यहाँ पे क्या देख रहे हैं, राधा कृष्ण से मधुर बांसुरी बजवाना, यानी जो प्रथम प्रेरणार्थक होगा, ठीक है, उसमें क्या होगा, जो कहने वाला होगा यानी जो वक्ता होगा, जिससे भी कह रहा होगा वो उस काम को स्वयं करेगा, यानी डायरेक्ट करेगा, वक्ता नहीं करेगा, जिसको वो कह रहा है वो उस काम को करेगा। तो वहां पे क्या होगा, प्रथम प्रेरणार्थक होगा। जैसे देख रहे हैं क्या, कृष्ण मधुर बांसुरी बजाना, यानी जो यहाँ पे वक्ता है वो कह रहा है किसको, कृष्ण को, कि तुम मधुर बांसुरी बजाना, ये यानी काम कौन करेगा यहाँ पे, कृष्ण करेगा, है ना। वक्ता स्वयं तो कर नहीं रहा है, बल्कि क्या कर रहा है, दूसरे को कह रहा है काम करने के लिए कि कृष्ण मधुर बांसुरी बजाना। तो जब वक्ता के द्वारा कहा जाएगा, जिसको भी कहा जा रहा है वो स्वयं उस काम को कर रहा है, तो वहां पे प्रथम प्रेरणार्थक होगा। और द्वितीय प्रेरणार्थक में हम क्या देखते हैं कि राधा कृष्ण से मधुर बांसुरी बजवाना, यानी यहाँ पे जो वक्ता होगा, जिस किसी को कह रहा होगा, यानी वक्ता जिससे भी कह रहा होगा वो किसी अन्य को कहेगा उस काम को, यानी जो वक्ता होगा वो किसी तीसरे को ही काम करने के लिए बोलेगा, लेकिन दूसरे के माध्यम से। जैसे यहाँ पे देखते हैं हम क्या, जो वक्ता है वो पहले क्या कर रहा है, राधा से कह रहा है, और राधा से कहना ही क्या हो गया, उसका प्रथम प्रेरणार्थक हो गया। और फिर राधा से ही बोल रहा है कि कृष्ण को तुम कहना कि वो मधुर बांसुरी बजाएगा। तो यहाँ पे जो हमारा कृष्ण क्या हो गया, दू, दूसरा प्रेरणार्थक, यानी जो प्रथम प्रेरणार्थक है राधा हो गई, और जो दूसरा है हो जाएगा हमारा कृष्ण के लिए हो जाएगा, है कि नहीं। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, वक्ता क्या कह रहा है, वक्ता राधा से कह रहा है कि राधा कृष्ण से मधुर बांसुरी बजवाना। जो वक्ता है वो राधा से कह रहा है, तो राधा आ, आ, राधा से कह रहा है कि कृष्ण से, यानी किसी तीसरे से तुम मधुर बांसुरी बजवाना। तो यहाँ पे हम लोग को प्रथम प्रेरणार्थक या फिर द्वितीय प्रेरणार्थक अगर पहचानना हो जल्दी से तो क्या तरीका है, तो देखिए अगर धातु में क्या जोड़ दिया जाए, वाना जोड़ दिया जाए, ठीक है, क्या जोड़ दिया जाए, वाना जोड़ दिया जाए। और प्रथम प्रेरणार्थक में अगर धातु में क्या जोड़ दिया जाए, आना या फिर लाना जोड़ दिया जाए, तो वहाँ क्या होगा, प्रथम प्रेरणार्थक होगा। अब धातु, धातु का मतलब क्या है, ना pratyay को हटाया, जो बचा वही क्या हो जाएगा, धातु हो जाएगा। यहाँ से जैसे हम लोग क्या ब-, बजना होता है, है ना, क्रिया क्या होती है, बजना, और इसी में हम ना pratyay को हटाते हैं तो क्या आ जाएगा, बज आएगा। यानी इसी बज में हम क्या देख रहे हैं, आना pratyay जुट रहा है, और जब आना pratyay जुट गया यानी वहां पे क्या होने वाला है, प्रथम प्रेरणार्थक होगा। फिर यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे भी हमारा धातु क्या होगा, बज होगा, होगा कि नहीं, बज होगा। और इसी बज में जो pratyay हम लोग जोड़ रहे हैं वो क्या जोड़ रहे हैं, वाना। और जैसे ही हम लोग वाना pratyay जोड़ते हैं किसी भी धातु में तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया होगी। ठीक है, तो उम्मीद है आपको यहाँ पे क्रियार्थक संज्ञा और प्रेरणार्थक क्रिया भी समझ में आ गया होगा अच्छे से, है ना। अब हम लोग क्या देखेंगे, कुछ अन्य क्रियाएं देखेंगे, है ना। अब यहाँ पे हम लोग जो अन्य क्रिया में देखेंगे उसमें पहली क्रिया हम लोग को क्या पढ़नी है, पूर्वकालिक क्रिया, है ना। तो पूर्वकालिक यानी इस शब्द से ही हमको क्या समझ में आ रहा है, पूर्व का मतलब क्या होता है, पहले, और काल का मतलब क्या होता है यहाँ से, समय। यानी जो भी क्रिया पहले समय में हुई होगी, है ना, यहाँ से पूर्वकालिक का अर्थ ये निकल रहा है, है ना। तो यहाँ पे हम सबसे पहले परिभाषा देखते हैं कि परिभाषा क्या कह रही है कि जब किसी वाक्य में कर्ता एक क्रिया को समाप्त करके दूसरी क्रिया को करता है तो जो पहली क्रिया हुई होगी वही क्या कहलाती है, पूर्वकालिक क्रिया कहलाती है, है ना। जैसे हम उदाहरण के माध्यम से समझते हैं, जैसे मोहन नहाकर मंदिर जाता है, ठीक है। अब यहाँ हम क्या देख रहे हैं, मोहन नहाकर मंदिर जाता है। तो सबसे पहले मोहन ने क्या काम किया यहाँ पे, नहाना, है ना। यानी ये जो नहाकर है वो हमारी क्या है यहाँ पे, पहली क्रिया। और नहाने के बाद क्या कर रहा है, मंदिर जाना, यानी जाना यहाँ पे क्या हो जाएगा, दूसरी क्रिया हो जाएगी। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि पहली यानी पहली क्रिया करके दूसरी क्रिया को करेगा, और जो पहली क्रिया होती है वही क्या होती है, पूर्वकालिक क्रिया। यानी ये जो नहाकर यानी जो पहली क्रिया होगी वही क्या हो जाएगा यहाँ पर, पूर्वकालिक क्रिया।
ठीक है, जैसे दूसरा एग्जाम्पल हम देखते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है राखी दूध पीकर सो चुकी है। ठीक है, यहाँ पे क्या देख रहे हैं, सबसे पहला काम क्या हो रहा है, दूध का पीना, यानी पीना क्या है यहाँ पे, पहली क्रिया है। और फिर सो चुकी है यानी सोना यहाँ पे क्या हो गया, दूसरी क्रिया हो गई। तो जो पहले क्रिया की जा रही है वही क्या होगा, पूर्वकालिक क्रिया, यानी पी कर यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, पूर्वकालिक क्रिया होगी। ठीक है, या सबसे अच्छा तरीका क्या है पूर्वकालिक क्रिया को पहचानने का, कि जो धातु होगा, ठीक है, अगर किसी भी धातु के साथ कर जोड़ दिया जाएगा तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, पूर्वकालिक क्रिया होगी। जैसे यहाँ हम क्या देख रहे हैं, नहाकर, नहाने यानी जो हमारे यहाँ पे नहाना जो आ, क्या है आ, धातु है, तो यहाँ पे हम लोग का क्या किया गया, कर क्या जोड़ दिया गया, कर जोड़ने से ये क्या हो गई, पूर्वकालिक क्रिया हो गई। फिर यहाँ पे क्या देखते हैं, पीना, पीना हमारा क्रिया है, लेकिन पी आ, पी क्या है यहाँ पर हमारी धातु है, और इसी धातु में कर जोड़ दिया गया तो वो वहाँ पे क्या हो जाएगा, पूर्वकालिक क्रिया होगा। ठीक, अब यहाँ पे जो दूसरा है वो क्या है, संयुक्त क्रिया, या फिर जिसे क्या बोलते हैं, यौगिक क्रिया भी कहते हैं, है ना। संयुक्त क्रिया क्या होता है कि दो या दो से अधिक धातुओं के योग से बनकर एक कोई नया अर्थ देने वाली जो क्रिया बनेगी वही क्या कहलाएगा, संयुक्त क्रिया कहलाएगा। जैसे हम क्या देखते हैं, उदाहरण के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं, है ना। जैसे मोहन इंजीनियर बनना चाहता है, बनना चाहता है। ठीक है, एक और एग्जाम्पल दूसरा यहाँ पे ले लेते हैं कि पिताजी, पिताजी दफ्तर पहुंच चुके होंगे। ठीक है, अब यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, यहाँ बोला क्या जा रहा है, दो या फिर दो से अधिक क्रिया मिलकर जब कोई एक क्रिया यानी एक नया अर्थ देंगी उसका, तो वो क्या कहलाएगा, संयुक्त क्रिया कहलाएगा। अब यहाँ पे हम क्या देखते हैं कि मोहन इंजीनियर बनना चाहता है। अब ये जो बनना है ये क्या है, यहाँ पे पहली क्रिया है, है ना। चाहना भी यहाँ पे क्या हो जाएगा, दूसरी क्रिया हो जाएगी।
और हम क्या देख रहे हैं, यही जो दोनों क्रिया है ये मिलकर क्या कर रही हैं, एक ही अर्थ दे रही हैं, एक नया अर्थ दे रही हैं। यानी मोहन इंजीनियर बनना चाहता है, यानी वो क्या कर रहा है, इंजीनियर बनना चाहता है। यानी ये जो क्रिया यहाँ पे दो दो यूज किया गया है वो मिलकर एक ही अर्थ दे रही हैं, तो इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, संयुक्त क्रिया होगा। जैसे पिताजी दफ्तर पहुँच चुके हैं, पहुँचना क्या हो गया यहाँ पे, पहली क्रिया, और चुकना यहाँ पे क्या हो जाएगा, दूसरी क्रिया, है ना। चुकना का मतलब चुकना या समाप्त हो गया, ठीक है, दूसरी क्रिया। तो यहाँ पे भी क्या देख रहे हैं, दोनों क्रियाएं मिलकर एक ही अर्थ दे रही हैं, एक नया अर्थ दे रही है, पहुंच चुके होंगे, यानी अब आ, वहां पे देखा जाए वो पहुंच चुके हैं, एक ही अर्थ, एक आ, नया अर्थ दे रहा है दो क्रियाओं को मिलाकर, लेकिन तो इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, संयुक्त क्रिया होगी। ठीक, तीसरा यहाँ से क्या हम लोग को पढ़ना है, सहायक क्रिया। सहायक क्रिया क्या होता है, कहने का मतलब ये है यहाँ से कि जब दो जो भी क्रिया मुख्य क्रिया के साथ मिलकर उस वाक्य के भाव को पूरा करती है वही क्या होती है, सहायक क्रिया। जैसे अगर देखा जाए बच्चे दौड़ रहे हैं, ठीक है, उदाहरण यहाँ पे पहला क्या है कि बच्चे दौड़ रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम अगर देखा जाए इस रहे हैं को क्या करें, चुरा ले और बोले कि बच्चे दौड़, ठीक है। तो अगर इसको चुरा लिया जाए तो क्या वाक्य कंप्लीट है, यानी वाक्य का कोई अर्थ निकल रहा है? नहीं। लेकिन जैसे ही यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, रहे हैं, यानी जो क्रिया लगा रहे हैं उससे वाक्य क्या हो जा रहा है, पूर्ण हो जा रहा है और एक अर्थ दे रहा है। बच्चे दौड़ रहे हैं, जैसे ही ये रहे हैं लगाए, वो क्या कर रहा है, वाक्य को कंप्लीट कर दे रहा है, एक अर्थ दे रहा है। तो जो भी वाक्य को पूरा करने के लिए जिस क्रिया का प्रयोग किया जा रहा है वही क्या कहलाएगी, संयुक्त क्रिया कहलाएगी। ठीक है, जैसे दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, बच्चा पढ़ता है। अब इसी है को हटा दिया जाए, बच्चा पढ़ता, क्या वाक्य कंप्लीट है? नहीं। लेकिन जैसे ही ये है लगा देते हैं, बच्चा पढ़ता है, इस है की वजह से वाक्य क्या हो जा रहा है, पूरा हो जा रहा है। तो ये है यहाँ पर क्या हो जाएगा, संयुक्त क्रिया, सॉरी सहायक क्रिया है ना, क्या हो जाएगा, सहायक क्रिया।
एक और एग्जाम्पल जैसे यहाँ पे हम देखते हैं कि घोड़ा मैदान में दौड़ रहा है, ठीक है। अब यहाँ घोड़ा मैदान में दौड़ रहा है, जैसे ही इसको यहाँ से गायब कर दे तो घोड़ा मैदान में दौड़, क्या वाक्य क्या है, इनकम्प्लीट है। लेकिन जैसे ही यहाँ पे रहा है हम सब या क्रिया लगा देते हैं तो ये वाक्य क्या क्या कर दे रहा है, पूरा कर दे रहा है। इसलिए ये यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, सहायक क्रिया होगा, ठीक। अब यहाँ पे जो हम लोग अगला देखेंगे क्या है, नाम धातु क्रिया, ठीक है। नाम धातु क्रिया क्या होता है कि यह जो है धातु संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण जो शब्द होता है उसमें pratyay लगाने से बनता है। pratyay का मतलब क्या है, यानी जो भी शब्दांश होता है, है ना, pratyay का मतलब यानी जिस किसी भी शब्द के पीछे जो हम लोग जोड़ते हैं तो वो वही pratyay कहलाता है, ठीक है। तो हम लोग के जो pratyay की क्लास हम कर चुके हैं, है ना। तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं, जैसे अगर उदाहरण देखते हैं, लालच का जो हम लोग बना, यहाँ पे जो नाम धातु क्रिया होगी वो क्या होगा, ललचाना। यानी इसी जो लालच में हम लोग क्या लगाए हैं, आना pratyay लगाए हैं, तो क्या बन गया है, ललचाना। इसी प्रकार से हाथ का हथियाना, शर्म से शर्माना, बात से बतियाना, आप से अपनाना, है ना। तो जब भी संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण में ही अगर हम pratyay लगा देते हैं और वही क्या वही क्या कहलाती है, नाम धातु क्रिया। जैसे अगर एक वाक्य हम लोग बनाए, जैसे मोहन रात से बतिया रहा है, इस प्रकार से बोलते हैं ना, मोहन रात से बतिया रहा है, तो वही जो बतियाना वहाँ पे होता है वो क्या होता है, नाम धातु क्रिया होती है, ठीक है। यहाँ पे जो आप है क्या है, सर्वनाम है, और इसी सर्वनाम में जैसे हम कोई pratyay जोड़ते हैं तो वो बन जाता है अपनाना, और ये, ये यहाँ पे क्या हो जाता है, नाम धातु क्रिया हो जाती है, ठीक है। अब जो लास्ट है यहाँ पे हम लोग क्या देखेंगे, कालवाचक क्रिया। कालवाचक क्रिया क्या होता है? कालवाचक क्रिया कहने का मतलब क्या है कि क्रिया के जिस रूप से ये पता चले कि क्रिया जो है किस समय में हो रही है, यानी वहाँ पे हमें क्रिया के टाइम का, समय का पता चलेगा, तो वही क्या होगा, कालवाचक क्रिया वहाँ पे होगा। और एक बात यहाँ से हम लोग और क्या याद रखेंगे कि इसे ही काल के नाम से जाना जाता है, यानी इंग्लिश में जिसे क्या कहते हैं, टेंस कहते हैं, ठीक है। तो यही जो काल है, हम लोगों की जो अगली क्लास होगी वो विशेषण की होगी, है ना। और विशेषण के बाद जो अगली क्लास होने वाली है वही क्या होगी, काल की होगी। क्योंकि हमने इससे पहले विशेषण की क्लास नहीं की है तो इसलिए पहले हम लोग विशेषण की क्लास को करेंगे, फिर उसके बाद क्या करेंगे, काल देखेंगे, ठीक है। और आपको इस टॉपिक से जो भी प्रॉब्लम होगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। तो क्रिया का टॉपिक यहीं पे समाप्त होता है। अब मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट क्लास में विशेषण टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।